आज की वीडियो में हम बात करेंगे बेसिकली Warts के treatment के बारे में, जो मस्सा बन जाता है बॉडी पर कहीं कहीं, ठीक है। मस्सा में क्या होता है, दर्द वगैरह नहीं होता है, उभार जैसा रहता है, तो उसी के treatment के बारे में हम क्या करेंगे, बात करेंगे। कारण देखेंगे, लक्षण देखेंगे, इलाज देखेंगे, सिंपल देखते रहिए, ठीक है। कारण की बात करें तो सेल्स की एक्स्ट्रा ग्रोथ के कारण वो जो है मस्सा डेवलप हो जाता है, ठीक है। ये जो है छूने से फैलता है, ह्यूमन पैपिलोमा वायरस से जो है ये जो है फैलता है, ठीक है। सिम्टम्स की बात करें तो दर्द हो सकता है और दर्द नहीं भी हो सकता है, दोनों कंडीशन बनती है और उभार रहेगा, देखने में अच्छा नहीं लगेगा, ठीक है। लेकिन दर्द हो भी सकता है और दर्द नहीं भी हो सकता, ठीक है। सो अभी आप समझ गए होंगे कि मस्सा होता क्या है, ठीक है। सिंपल कुछ टिप्स बताएं, जिन लोगों को मस्से की प्रॉब्लम है उन्हें जो है हरी पत्ते सॉरी पत्तेदार सब्जियां खानी चाहिए, प्रोटीन रिच जो है डाइट लेना चाहिए, ठीक है। सिंपल treatment की बात करें तो सैलिसाइलिक एसिड के साथ में, एक मिनट, सैलिसाइलिक एसिड के साथ में लैक्टिक एसिड क्रीम आता है जो कि लोबेट यस नाम से मिलता है, इसको आप बीडी लगा सकते हैं। साथ में जो है एक क्रीम आता है क्लोरफेक्सोनामाइन, ठीक है, इसको सुबह दोपहर शाम उसको लगाने के पहले वाले क्रीम लगाने के एक घंटे बाद इसको लगा सकते हैं। एंटीबायोटिक्स चलेगा, एक टैबलेट आता है एमॉक्सी सीवी छः सौ पच्चीस, इसमें एमॉक्सिसिलिन पोटेशियम क्लावनेट होता है, छः सौ पच्चीस एम जी का, सुबह शाम देंगे सात दिन तक। बाकी जो भी सिम्टम्स दिख रहा है, बुखार वगैरह दर्द वगैरह है, तो उसका इलाज देंगे। नहीं आराम होता तो सिंपल सर्जरी करके काट के निकाला जाता है। सो अभी आपको सब कुछ क्लियर हुआ होगा, फिर भी कोई डाउट है तो पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर सकते हैं, चैनल पे पहली बार विजिट किए हों तो Subscribe कर सकते हैं। सो दोस्तों आज की इस छोटी सी वीडियो में बस इतना ही था।